हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सभी लोग। मैंने आपको बताया था कि कैलेंडर के तीन वीडियो आएंगे, तो उसी कड़ी में कैलेंडर का ये आखिरी वीडियो है। और मैं कैलेंडर में पहले ही आपको बताया कि मैंने टाइप वाइज करवाया है ताकि आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी हो। जितना टाइप मैं बता दूंगा उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएंगे। तो अगर आप ये थर्ड वीडियो देख रहे हैं तो इससे पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि फर्स्ट और सेकेंड वीडियो भी ज़रूर देख लें। चलिए, तो लास्ट वीडियो में मैंने टाइप फोर तक पढ़ाया था, आज हम लोग सीखते हैं टाइप फाइव। टाइप फाइव में क्या कहता है, किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टाइप फाइव में आपसे कह देगा कि बताइए पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था। अब ये जो डे आपको बताना है अकॉर्डिंग टू कैलेंडर बताना है। इसके पहले मैं सारे क्वेश्चन में जो बता रहा था वो आगे मैं इफ़ लिखता था कि अगर इस डेट को ये दिन है तो फलाना डेट यानी नेक्स्ट डेट को या पीछे वाले डेट को क्या होगा। लेकिन यहाँ आपको एक्चुअल बताना है अकॉर्डिंग टू कैलेंडर कि 15 अगस्त 1947 को कौन सा। चलिए तो देखते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। तो आपसे पूछ रहा है 15 अगस्त 1947 को कौन सा दिन था। तो सबसे पहले जो ईयर आपको दिया गया है इसको हमें ब्रेक करना है। अब इसको इस तरीके से ब्रेक करना है कि सबसे पहले आपको सेंचुरी ईयर लेना है। जैसे हम डायरेक्ट 1947 पे भी निकाल सकते हैं, लेकिन उससे आपका कैलकुलेशन थोड़ा सा कम्प्लेक्स हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहला काम है मेरा सेंचुरी ईयर लिखना। तो 1914 के सबसे नियरेस्ट सेंचुरी ईयर कौन सा है, तो 1900। पहले वाला लेना है, बाद वाला नहीं। बाद वाला आप लोगे तो उसमें माइनस करना पड़ेगा, तो वो कैलकुलेशन और लेंदी हो जाता है। तो 1947 के जस्ट पहले सेंचुरी ईयर कौन सा है, तो 1900 प्लस उन्नीस सौ सैंतालीस सौ में, उन्नीस सौ सैंतालीस में 1900 का काम हो गया। अब क्या है, 47 ईयर है। नाइन उन्नीस सौ में अगर हम सैंतालीस जोड़ देंगे तो उन्नीस सौ सैंतालीस हो जाएगा। लेकिन हमें क्या करना है, एक साल कम लेना है। तो सैंतालीस के एक साल जस्ट पहले क्या होगा, छियालीस, यानी 1946 तक का काम हो गया। अब हम लोग किस में एंट्री कर रहे हैं, 1947 में। अब 1947 में भी जनवरी से मुझे 15 अगस्त तक ही लेना है, क्योंकि इससे आगे की मुझे ज़रूरत है नहीं। तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई। अब अगस्त नहीं लगे क्योंकि अगस्त को हम सेपरेट निकाल लेते हैं। अगस्त में 15 अगस्त की बात कर रहा है, यानी 15 दिन की बात कर रहा है, तो इसको हम प्लस 15 कर देंगे। क्लियर है। सबसे पहले हम सेंचुरी ईयर लेंगे उसके बाद एक ईयर लेंगे, उसके बाद मंथ लेंगे और उसके बाद डे लेंगे। क्लियर है? तो इजी वे में इसको तोड़ देंगे तो हमारा कैलकुलेशन आसान हो जाएगा। अब सभी में ऑड निकालना है और मैंने आपको सभी का ऑड निकालने के लिए बताया है। मैंने सेंचुरी ईयर का भी ऑड निकालने के लिए आपको बताया है, ईयर का भी ऑड निकालने के लिए आपको बताया है, मंथ का भी ऑड निकाल बताया है और डे का भी ऑड बताया है। अब जैसे जनवरी 31 दिन का है तो ऑड कितना? तीन। फरवरी 28 या 29, यानी उन्नीस सौ सैंतालीस क्या है? उन्नीस सौ सैंतालीस हमारा सेंचुरी ईयर है, सॉरी उन्नीस सौ सैंतालीस हमारा सिंपल ईयर है, तो इसमें ऑड डेज क्या होगा? वन। अगर लीप ईयर होता 1948 होता तो हमारा ऑड डेज दो हो जाता, क्योंकि फरवरी में 29 दिन होते। लेकिन यहाँ फरवरी में 28 दिन है तो ऑड क्या हो जाएगा? जीरो। मार्च में तीन, अप्रैल दो, मई तीन, जून दो, जुलाई तीन। अगस्त में पंद्रह दिन की बात हो रही है तो पंद्रह दिन सप्ताह से कितना ज़्यादा? तो पंद्रह दिन सप्ताह से एक ज़्यादा। क्लियर है? तो यहाँ इसका वैल्यू क्या हो जाएगा? वन। अब देखिए, मैंने आपको बताया है सेंचुरी ईयर में five three one zero value मैंने आपको बताया था कि 100 साल में पाँच, दो सौ में तीन, तीन सौ में एक और चार सौ में जीरो। मैंने बोला था कि इसके बाद यही साइकिल फिर से रिपीट होता रहेगा, हाँ या ना? 500 में फिर से पाँच, छः सौ में तीन, सात सौ में एक, आठ सौ में जीरो, नौ सौ में पाँच, एक हज़ार में तीन, ग्यारह सौ में एक, बारह सौ में जीरो। तो चार सौ में जीरो, आठ सौ में जीरो, बारह सौ में जीरो, सोलह सौ में जीरो, सत्रह सौ में फिर से पाँच, अठारह सौ में तीन, उन्नीस सौ में एक, यानी सेंचुरी ईयर उन्नीस सौ कह रहा है तो इसका वैल्यू हो जाएगा वन। अब ईयर में मैं, मैं भी आपको मैंने ऑड निकालने के लिए बताया है एक फार्मूला कि ईयर में ऑड कैसे निकालते हैं, year by four plus year divide by seven, यानी छियालीस बटा चार प्लस छियालीस बटा सात। और जब भी चार से हम भाग देते हैं तो वहाँ लेना होता है भागफल। क्या लेना होता है? भागफल। तो छियालीस में चार से अगर भाग देंगे तो आएगा ग्यारह प्लस छियालीस बटा सात, यानी कितना हो जाएगा? संतावन बटा सात। तो जब भी हम सात से भाग देते हैं तो वहाँ क्या लेना होता है? शेषफल। तो यहाँ शेषफल कितना आ जाएगा? एक, यानी छियालीस साल में क्या आया? एक। अब या तो सबको जोड़िए या सात से भाग दीजिए मंथ वाले में, या जहाँ जहाँ जोड़कर सात आ रहा है उसको कैंसिल कर दीजिए। जैसे तीन दो पाँच दो सात, बचा कितना? तीन और तीन, तीन छः तीन नौ, नौ सप्ताह से कितना ज़्यादा? दो, और यहाँ क्या हो जाएगा? एक, यानी टोटल आपका ऑड क्या बचा? दो एक तीन एक चार एक पाँच। और हर ऑड के लिए मैंने एक दिन निर्धारित किया है, जीरो के लिए संडे, वन के लिए मंडे, टू के लिए ट्यूसडे, थ्री के लिए वेंसडे, चार के लिए थर्सडे, पाँच के लिए फ्राइडे और छः के लिए सैटरडे। तो आपका क्या आया है? पाँच। और पाँच के लिए कौन सा दिन निर्धारित है? फ्राइडे। तो अकॉर्डिंग टू कैलेंडर पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को कौन सा दिन था? फ्राइडे। क्लियर है? एक क्वेश्चन और देखते हैं। जैसे आपसे कह दे कि बताइए 16 जून 2024 को कौन सा दिन होगा? अब देखिए, आपसे पूछ रहा है 16 जून 2024, तो जो सबसे पहले ईयर होगा उसके नियरेस्ट सेंचुरी ईयर लेंगे। तो 2024 को कैसे ब्रेक करेंगे? 2000। अब जो ईयर दिया गया है उससे एक साल कम लेना है, तो 24 से एक साल कम 23। अब 2023 तक का बात हो गया, अब हम 2024 में एंट्री कर रहे हैं, तो जनवरी से लेकर मई तक और 16 जून का हम एक्स्ट्रा निकाल लेंगे, या साथ में आप निकाल सकते हो। तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, या तो यहाँ निकाल लो या जून का एक्स्ट्रा यहाँ 16 दिन का निकाल लो, कोई बात नहीं है, एक ही बात है। फिर मैंने आपको बताया था कि 2000 एक सेंचुरी ईयर है और सेंचुरी ईयर का ऑड क्या हो जाएगा? जीरो। तेईस साल यानी year by four plus year divide by seven, तो तेईस बटा चार प्लस तेईस बटा सात, इसको चार से जब भाग देंगे तो हम लेते हैं क्या? भागफल। तो कितना आ जाएगा? भागफल लेंगे तो पाँच प्लस तेईस बटा सात अट्ठाईस, अट्ठाईस सप्ताह से कितना ज़्यादा? जीरो। तो तेईस का वैल्यू क्या हो जाएगा? जीरो। जनवरी तीन दिन का, फरवरी, अब देखिए फरवरी 2024 की बात हो रही है तो 2024 कैसा? लीप ईयर, और लीप ईयर में फरवरी में 29 दिन होते हैं, यानी ऑड क्या हो जाएगा? वन। मार्च तीन, अप्रैल दो, मई तीन, जून सोलह दिन की बात हो रही है तो सोलह दिन सप्ताह से कितना ज़्यादा? दो। अब सबको जोड़कर कैंसिल आउट कर दीजिए, तीन तीन छः एक सात, तीन दो पाँच दो सात, जीरो प्लस जीरो और इधर भी वैल्यू क्या आया? जीरो। तो क्या हो जाएगा? जीरो के लिए संडे। तो 16 जून 2024 को कौन सा दिन था? संडे। और देखते हैं क्वेश्चन, जैसे कह दे आपसे 17 सितंबर 2031 को कौन सा दिन होगा?
तो सबसे पहले जो ईयर दिया हुआ है उसके नियरेस्ट सेंचुरी ईयर कौन सा होगा, तो 2000। अब जो ईयर दिया हुआ है उससे एक साल कम यानी 30, 2030 की बात हो गई। अब जनवरी से लेकर सत्रह सितंबर तक निकालना है, तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। सितंबर में 17 सितंबर की बात हो रही है। 2000 में और कितना होगा? जीरो, क्योंकि 400 में जीरो, 800 में जीरो, 1200 में जीरो, 1600 में जीरो, 2000 में जीरो। 30 साल में और क्या होगा, तो मैंने आपको फॉर्मूला बताया है year by four plus year divide by seven, यानी तीस बटा चार प्लस तीस बटा सात। जब भी चार से भाग देंगे तो वहाँ लेना होता है भागफल, और जब भी सात से डिवाइड करते हैं वहाँ लेना होता है शेषफल, यानी सात हो जाएगा। तो तीस और सात सैंतीस, सैंतीस बटा सात क्या आ जाएगा ऑड दो, तो तीस साल में ऑड दो। जनवरी इकतीस दिन का ऑड तीन। फरवरी डिपेंड करता है कौन सा ईयर पूछ रहा है, 2031 लीप या ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी यानी फरवरी में 28 दिन, 28 दिन में ऑड जीरो। मार्च तीन, अप्रैल दो, मई तीन, जून दो, जुलाई तीन, अगस्त तीन, सितंबर सत्रह सितंबर की बात हो रही है, यानी सत्रह दिन की बात हो रही है, यानी ऑड कितना हो जाएगा तीन। अब या तो सबको जोड़िए और सेवन से डिवाइड कीजिए, या जहाँ जहाँ जोड़कर सेवन आ रहा है उसको कैंसिल आउट कर दीजिए। तीन दो पाँच दो सात जीरो हो जाएगा। तीन तीन छः दो आठ, आठ सप्ताह से कितना ज़्यादा एक, बचा कितना तीन तीन छः एक सात, ये भी जीरो हो जाएगा। और जब जीरो होगा तो क्या होगा, संडे। क्लियर है? एक क्वेश्चन और देखते हैं। एक क्वेश्चन है कि 31 दिसंबर 2023 को कौन सा दिन होगा। देखिए फिर से वही काम, जो भी ईयर दिया गया है उसके जस्ट पहले वाला सेंचुरी ईयर यानी 2000, जो भी ईयर दिया गया है उससे जस्ट एक साल कम यानी 22। फिर जनवरी से लेकर 31 दिसंबर तक निकालना है, यानी जनवरी, फरवरी, जनवरी में ऑड तीन, फरवरी डिपेंड करता है कौन सा ईयर पूछ रहा है, 2023, 2023 कैसा ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी में फरवरी में कितने दिन 28, 28 में ऑड कितना जीरो, मार्च तीन, अप्रैल दो, मई तीन, जून दो, जुलाई तीन, अगस्त तीन, सितंबर दो, अक्टूबर तीन, नवंबर दो और दिसंबर 31 दिसंबर की बात हो रही है यानी तीन। 2000 में और कितना जीरो।
बाईस साल में ऑड कितना, तो मैंने बताया है ईयर में ऑड कैसे निकालते हैं, year by four plus year divide by seven, यानी बाईस बटा चार प्लस बाईस बटा सात कितना होगा, चार से भाग देना है तो भागफल लेना है तो पाँच प्लस बाईस बटा सात, सत्ताईस बटा सात, सत्ताईस सप्ताह से कितना ज़्यादा, छः, यानी बाईस साल में ऑड कितना, छः। अब सबका ऑड निकाल लिए हो तो सबको जोड़ो या सात से डिवाइड करो या जहाँ जहाँ जोड़कर सेवन आ रहा है उसको कैंसिल कर दो। तो तीन दो पाँच दो सात, तीन तीन छः दो आठ, आठ सप्ताह से कितना ज़्यादा, एक, छः और एक सात, तीन तीन छः दो आठ, आठ सप्ताह से कितना ज़्यादा, एक, और ये क्या है, तीन तीन छः और एक सात, जीरो जीरो यानी संडे। अच्छा, रैंडमली हम वैल्यू ले रहे हैं और सभी का आंसर जीरो ही आ रहा है, यानी संडे ही आ रहा है, कोई बात नहीं। यानी आपको समझ में आ गया होगा। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। क्वेश्चन है आपका बारह जून 1840, यानी जो भी ईयर दिया हुआ है उसका सबसे पहले सेंचुरी ईयर जो नियरेस्ट है यानी 1800, फिर एक साल कम उनचालीस, फिर जनवरी से लेकर 12 जून तक निकालना है, यानी जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून। अब 1800 में आउट कितना, तो मैंने आपको वैल्यू बताया था 100 में 5, 200 में 3, 300 में 1 और 400 में 0। इसके बाद यही वैल्यू रिपीट होता है, 500 में फिर से 5, 600 में 3, 700 में 1, 800 में 0, 900 में 5, 1000 में 3, 1100 में 1, 1200 में 0। तो 1200 में 0 तो 1600 में 0, 1700 में 5 और 1800 में क्या हो जाएगा, 3, यानी 1800 में और क्या आ जाएगा, 3। उनचालीस साल में क्या होगा, उनचालीस बटा चार प्लस उनचालीस बटा सात, जब चार से भाग देंगे तो भागफल लेना होता है, भागफल कितना आ जाएगा, नौ प्लस उनचालीस बटा सात, अड़तालीस बटा सात, सात से भाग देंगे तो क्या लेना है, शेषफल, यानी उनचालीस साल में छः, जनवरी में तीन, फरवरी, अब 1840 कैसा, लीप ईयर, और लीप ईयर में फरवरी में 29 दिन यानी ऑड वन, मार्च तीन, अप्रैल दो, मई तीन, जून बारह जून की बात हो रही है तो बारह दिन सप्ताह से कितना ज़्यादा, पाँच। अब कैंसिल कर दीजिए, तीन तीन छः और एक सात, पाँच दो सात, बचा कितना, छः तीन नौ तीन बारह, बारह सप्ताह से कितना ज़्यादा, पाँच। और पाँच के लिए मैंने आपको बताया है, पाँच के लिए क्या है, फ्राइडे।
यहाँ स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था हर दिन के लिए, यानी यहाँ देखिए ज़ीरो के लिए संडे, वन के लिए मंडे, टू के लिए Tuesday and so on up to Saturday. Saturday यानी छः, छः के लिए सैटरडे। तो ये टाइप आपका क्लियर हो गया होगा। अब इसी में एक थोड़ा सा और इसका एक्सटेंशन है। जैसे आपसे कह दे कि बताइए जून में, जून 2024 में किस किस डेट को, किस किस डेट को थर्सडे होगा, यानी जून 2024 में आपको बताना है किस किस डेट को थर्सडे पड़ा। तो वो <coughs> सॉरी, तो बनाने का तरीका बिल्कुल सेम। अगर किसी महीने के पहले तारीख को हमें पता चल जाए कौन सा दिन है तो आप उस महीने के सारे डेट को बता सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर एक जून को अगर ट्यूसडे आया तो आप बता सकते हैं कि एक जून को अगर ट्यूसडे है तो दो को क्या होगा, वेंसडे, तीन को थर्सडे, यानी पहला थर्सडे, तीन को, उसके बाद उसके सात दिन बाद दस, सत्रह, चौबीस, इस तरीके से। तो बनाने का तरीका बिल्कुल सेम, जो भी ईयर दिया हुआ है उसके जस्ट नियरेस्ट सेंचुरी ईयर यानी 2000 प्लस तेईस, फिर जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई और जून। 2000 में ऑड जीरो, तेईस साल में तेईस बटा चार प्लस तेईस बटा सात, यानी क्या हो जाएगा यहाँ पाँच प्लस तेईस बटा सात, अट्ठाईस सप्ताह से कितना ज़्यादा जीरो, यानी तेईस साल में और क्या हो जाएगा जीरो। जनवरी में तीन, फरवरी कौन सा ईयर दिया हुआ है 2024, लीप है, यानी फरवरी में उनतीस दिन यानी ऑड वन। मार्च तीन, अप्रैल दो, मई तीन, जून एक तारीख की बात हो रही है और एक से छः तक ऑड हमेशा वही होता है, एक दिन में ऑड एक, दो दिन में ऑड दो, तीन दिन में तीन, चार दिन में चार, पाँच दिन में पाँच, छः और दिन में छः, यानी एक जून की बात हो रही है, यानी ऑड क्या हो जाएगा एक। अब तीन तीन छः और एक सात, तीन दो पाँच और एक छः, और छः जब होगा तो सैटरडे। अब थोड़ा यहाँ से ध्यान रखिएगा, ये जो छः आया है, छः यानी सैटरडे, वो एक तारीख को सैटरडे आया है, क्लियर है, एक तारीख को सैटरडे है, लेकिन हमसे पूछ रहा है थर्सडे कब होगा, तो एक तारीख को सैटरडे, तो दो तारीख को संडे, तीन तारीख को मंडे, चार तारीख को ट्यूसडे, पाँच तारीख को वेंसडे और छः तारीख को थर्सडे। यानी पहला थर्सडे होगा छः को, फिर दूसरा जो होगा उसके सात दिन बाद तेरह, फिर बीस, फिर सत्ताईस। तो ये आपका आंसर हो गया। अगर आपसे पूछ ले कि जून 2024 में कितने थर्सडे होंगे तो आप क्लियरली बता सकते हो चार थर्सडे। किस किस डेट को होगा तो छः, तेरह, बीस और सत्ताईस। क्लियर है?
अगर किसी को डाउट है, कुछ भी डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपके डाउट को जल्दी से जल्दी सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। एक और क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि बताना है आपको नवंबर 2000 में किस किस डेट को फ्राइडे पड़ेगा। आप वीडियो पॉज कीजिए और सॉल्व करने की कोशिश कीजिए खुद से, मैं यहाँ सॉल्व कर दे रहा हूँ। देखिए, सबसे पहले तो जो ईयर दिया गया है उससे जस्ट नियरेस्ट सेंचुरी ईयर लेना है, यानी 2000 तो एक खुद सेंचुरी ईयर है, लेकिन इससे जस्ट पहले वाला सेंचुरी ईयर क्या होगा, 1900 प्लस निन्यानवे, एक साल कम लेना है, प्लस जनवरी से लेकर नवंबर तक, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर। 1900 में ऑड क्या हो जाएगा, जैसे मैंने आपको बताया था 400 में जीरो, 800 में जीरो, 1200 में जीरो, 1600 में जीरो, 1700 में फिर से पाँच, 1800 में फिर से तीन, 1900 में एक, यानी 1900 में क्या होगा, ऑड एक। निन्यानवे साल में ऑड आएगा आपका चार, कैसे, तो 99 by four plus ninety nine divide by seven, यानी अगर भाग दीजिएगा तो चौबीस, एक सौ तेईस, ये आपका आ जाएगा शेषफल चार, यानी निन्यानवे साल में ऑड चार। जनवरी में तीन, फरवरी दो हज़ार, दो हज़ार एक सेंचुरी ईयर है और सेंचुरी ईयर लीप तब होता है जब वह 400 से डिविजिबल हो, तो 2000 तो 400 से डिविजिबल है ही, यानी फरवरी में 29 दिन होगा और लीप, अ, ऑड एक होगा। मार्च तीन, अप्रैल दो, मई तीन, जून दो, जुलाई तीन, अगस्त तीन, सितंबर दो, अक्टूबर तीन और नवंबर एक नवंबर की बात हो रही है यानी एक। अब सबको कैंसिल कर दीजिए, तीन तीन छः और एक सात, तीन दो पाँच दो सात, चार और तीन सात, तीन तीन छः और एक सात, बचा क्या आपका दो और एक तीन, और तीन जब होता है तो जीरो के लिए संडे, वन के लिए मंडे, टू के लिए ट्यूसडे, थ्री के लिए वेंसडे। याद रखिएगा ये तीन जो आया है वो एक तारीख को वेंसडे है, लेकिन आपसे पूछ रहा है फ्राइडे। आप लोग गलती क्या करते हैं, तीन तारीख को मान लेते हैं फ्राइडे, जो कि गलत है। ये जो वेडनेसडे आया है, जो ऑड बचा है वो एक तारीख को आया है, यानी एक तारीख को वेंसडे था तो दो तारीख को थर्सडे, तीन तारीख को फ्राइडे, अगला फ्राइडे सात दिन बाद, फिर सत्रह, फिर चौबीस और इकतीस तो होगा नहीं, नवंबर में तीस दिन ही होते हैं। क्लियर है यहाँ तक किसी को कोई डाउट? अगर डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। एक और सॉल्व करते हैं।
जैसे आपसे कह दे कि बताइए जून 2025 में किस किस डेट को संडे पड़ेगा, तो फिर से वही काम, सबसे नियरेस्ट सेंचुरी ईयर 2000, फिर एक साल कम 24, फिर जनवरी से लेकर जून तक, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई और जून। 2000 में ऑड जीरो, 24 साल में चौबीस बटा चार प्लस चौबीस बटा सात, ये आ जाएगा। भागफल लेना है तो छः प्लस चौबीस बटा सात, तीस सप्ताह से कितना ज़्यादा दो, यानी चौबीस साल में ऑड दो। जनवरी तीन, फरवरी 2025 ऑर्डिनरी ईयर यानी ऑड जीरो, मार्च में तीन, अप्रैल दो, मई तीन, जून एक जून की बात हो रही है यानी एक, तीन तीन छः और एक सात, तीन दो पाँच दो सात, यानी जीरो जीरो यानी संडे, यानी एक तारीख को ही संडे आ गया, क्योंकि हम तो एक जून को निकाल रहे हैं, ये वैल्यू जो हम निकाले हैं वो एक जून को निकाले हैं, तो एक तारीख को ही संडे आ गया, यानी पहला संडे एक, फिर आठ, फिर पंद्रह, फिर बाईस, फिर उनतीस। यानी आपसे पूछ ले कि जून 2025 में किस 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 डेट को संडे होगा, तो एक, आठ, पंद्रह, बाईस, उनतीस, कितने नंबर ऑफ संडे होंगे तो पाँच। क्लियर है? अब नेक्स्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक है। नेक्स्ट टाइप है आपका टाइप सिक्स। इसके पहले टाइप फाइव था, टाइप फोर तक लास्ट वीडियो तक मैंने बता दिया था। अब टाइप सिक्स में क्या होगा, based on similar calendar birthday और एनिवर्सरी। क्या कहता है ये टाइप? जैसे आपसे कह लेगा कि 2025 का कैलेंडर किस ईयर से एग्जैक्ट मैच होगा, तो एग्जैक्ट मैच कहने का मतलब है कि वो मिरर इमेज होना चाहिए, जैसे 2025 का हूबहू उस ईयर से मैच होना चाहिए। क्लियर है? तो इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, एक मैं तरीका बता देता हूं, शॉर्ट ट्रिक। एक साल प्लस सिक्स प्लस ग्यारह प्लस ग्यारह प्लस अट्ठाईस। अब आपको करना क्या है, जो भी ईयर पूछेगा उससे जस्ट पहले वाला लीप ईयर लेना है। तो 2025 के जस्ट पहले लीप ईयर क्या होगा, 2024। और ये देखना है दोनों के बीच में डिफरेंस कितना, 2025 के जस्ट पहले वाला लीप ईयर 2024 और 24 से 25 का डिफरेंस कितना है, एक, एक साल का डिफरेंस है।
एक मिनट प्लस यहाँ से हटा देता हूँ। क्या होगा, एक साल का डिफरेंस है 24 से 25 के बीच में, तो जब एक साल का डिफरेंस हो तो आपको क्या करना है, प्लस सिक्स, यानी 2025 में प्लस सिक्स ऐड कर दीजिए तो 2031, यानी 2025 का कैलेंडर 2031 से मैच होगा। अब जैसे कह दे कि राम ने अपना बर्थडे मनाया 2025 में, यानी 16 जून 2025 को मनाया बर्थडे, फिर वो अपना बर्थडे कब मनाएगा कि वो दिन सेम ही हो। जैसे आपसे कह दे फॉर एग्जांपल, क्वेश्चन मैं लैंग्वेज में लिख देता हूँ, यदि राम अपना जन्मदिन 16 जून 2025 को मनाया और उस दिन रविवार था तो वह फिर से अपना जन्मदिन किस वर्ष मनाएगा? कि वो दिन रविवार ही हो। आपसे इस तरीके के लैंग्वेज में पूछा जाएगा क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ डेट और मंथ का कोई यूज ही नहीं है, क्योंकि अगर 2025 का कैलेंडर 2031 से मैच होगा तो 16 जून भी मैच होगा, तो यहाँ इंपॉर्टेंस सिर्फ ईयर का है, ठीक है। तो जैसे अगर आपसे पूछ ले दूसरा क्वेश्चन, बताइए 2029 का कैलेंडर किस ईयर से मैच होगा, तो मैंने आपको बताया है कि जो भी ईयर दिया जाए उससे जस्ट पहले वाला लीप ईयर लेना है। तो 2029 से जस्ट पहले लीप ईयर 2028, दोनों के बीच में डिफरेंस कितना, एक, और एक साल का जब डिफरेंस हो तो क्या करना है, प्लस सिक्स, दो साल का डिफरेंस प्लस ग्यारह, तीन साल का डिफरेंस प्लस ग्यारह, चार साल का डिफरेंस प्लस अट्ठाईस। तो एक साल का डिफरेंस है तो क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स, तो उनतीस में छः जोड़ दीजिए दो हज़ार पैंतीस। क्लियर है। अगर आपसे पूछ ले कि राम ने अपना सालगिरह मनाया और उसका सालगिरह सत्रह अगस्त दो हज़ार, एक मिनट, उसका सालगिरह दो हज़ार उन्नीस को था और उस दिन फ्राइडे था, तो बताइए वह फिर से अपना जन्मदिन कब मनाएगा कि वो दिन फ्राइडे ही हो। तो क्या करना है आपको, जो भी ईयर दिया गया है उससे जस्ट पहले वाला लीप ईयर लेना है। तो 2019 से जस्ट पहले वाला लीप ईयर 2016, डिफरेंस कितना, तीन, और तीन साल का डिफरेंस हो तो क्या करना है, प्लस ग्यारह ऐड कर देना है। यानी राम अपना सालगिरह 2030 को मनाएगा तो उस दिन 17 अगस्त को फ्राइडे पड़ेगा। क्लियर है? एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। जैसे आपसे कह दे कि बताइए 2026 का कैलेंडर किस ईयर से मैच होगा, तो जो ईयर दिया हुआ है उससे जस्ट पहले वाला लीप ईयर, तो 2026 से जस्ट पहले वाला लीप ईयर 2024, डिफरेंस कितना, दो, और दो साल का डिफरेंस हो तो क्या करना है, प्लस ग्यारह, तो 2026 में प्लस ग्यारह कर देंगे तो दो हज़ार सैंतीस। क्लियर है? यानी 2026 का कैलेंडर किस ईयर से मैच होगा, दो हज़ार सैंतीस से। क्लियर है? तो ये था आपका कैलेंडर का सारा टाइप मैंने आपको बता दिया है। अब किसी भी बुक को उठाइए और क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, सारा क्वेश्चन जो है ऑड डेज के कॉन्सेप्ट से सॉल्व होगा। और यहाँ मैंने जितने भी टाइप बताया आपको सभी में एक ही चीज़ मैंने बताया है, ऑड डेज, और ऑड डेज के कॉन्सेप्ट से आप सारे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बाकी अगर कोई भी क्वेश्चन आपसे नहीं सॉल्व हो रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में डालिएगा, मैं क्वेश्चन सॉल्व कर कर भेज दूंगा। Thank you.